आज हम बनाने वाले बहुत ही पौष्टिक और गुणकारी लड्डू। रिजल्ट देख सकते हैं दोस्तों। हाँ दोस्तों, इसी लड्डू को हमें सुबह सुबह खाना है और दो घंटे के बाद चाय नाश्ता करना है। खास करके हम बच्चों के लिए लड्डू बना रहे क्योंकि बच्चे लोग कहीं करके खाना खाते ही नहीं है। एक बार इनको लड्डू खिलाओगे ना, उनको फुल एनर्जी आएगी। ऐसे नहीं कि इसमें ही हमें खाना चाहिए। अभी तो दिवाली हो गई तो ठंडी ठंडी में खा सकते हो, गर्मी में खा सकते हो, बारिश में भी खा सकते हो, तीनों एनी टाइम आप लड्डू खा सकते हो। सिर्फ सुबह सुबह खाना है, फिर बाद में हमें चाय पानी नाश्ता करना है। एक बार एक खाओगे ना तो फिर मुझे बताना कि आपको ये लड्डू कैसे ले। तो यहाँ पे वजन में देखा जाए तो एक किलो हमने मूंगफली लेनी, तो हम लोग यहाँ पे बहुत ही पौष्टिक लड्डू बनाने वाले। एक बार ये सुबह सुबह आप लड्डू खा लोगे ना, आपको सही में बहुत ही बढ़िया एनर्जी आएगी। आप इसे बारिश में भी खा सकते हो, गर्मी में भी खा सकते हो, ठंडी में भी खा सकते हो, साल भर आप इसे खा सकते हो, फिर आपको बहुत ही अच्छा बेनिफिट इसे मिलेगा। तो एक किलो यहाँ पे मैंने मूंगफली ली है। अब यहाँ पे हमने लेना है पौना किलो जितना गुड़। एक किलो में थोड़ा कम गुड़ चाहिए। अभी यहाँ पे मैं आपको बताऊंगी कि गुड़ हमें यहाँ पे कौन सा लेना है। यदि आपके यहाँ पे देसी गुड़ मिल जाए तो वो बहुत ही बढ़िया है, नहीं मिला तो इस बात का ध्यान देना है कि बिना चिक्की वाला गुड़ लेना है, क्योंकि बिना चिक्की वाला गुड़ लेते हैं तो अच्छी तरह से लड्डू हमारे बनते हैं, थोड़ा भी खाने के टाइम पे चिपचिपा नहीं होता है। आप देख सकते हो, इसे मैं आपको तोड़ के बता, थोड़ा भी चिपचिपा नहीं, कुछ भी नहीं। तो यहाँ पे हमने एक किलो मूंगफली में पौना किलो यहाँ पे हमने गुड़ लेना है। एकदम परफेक्ट प्रमाण है, ज़्यादा मीठा भी लड्डू लगेगा ना, कुछ भी नहीं, बस स्वाद एक नंबर आएगा। अभी हेल्दी बनाने के लिए यहाँ पे हम लेंगे डेढ़ सौ ग्राम गोंद। ये वाला गोंद इजीली करियाना या बाजार में मिल जाता है दोस्तों, आप देख सकते हो इस तरीके से। ये डालने से हमारे जो कमर दर्द होना कुछ भी होता है तो इससे हमारे हमें अच्छी तरह से सेहत को बेनिफिट मिलते हैं। तो ये हमें परफेक्ट लेना है। अभी एक किलो मूंगफली, पौना किलो गुड़ और यहाँ पे हमने लेना है डेढ़ सौ ग्राम गोंद लेना है। गैस ऑन कर लिया हमने, लोहे की कढ़ाई रख ली है। अब यहाँ पे मैंने दो बैच में मूंगफली को भून लेती हूँ, क्योंकि छोटी वाली कढ़ाई ना इसलिए। जब तक इसे भूनेंगे जब तक कि मूंगफली में क्रिस्पीपन ना हो जाए, अच्छी तरह से भूनना है। मूंगफली में थोड़ा यानी थोड़ा भी कच्चापन नहीं चाहिए। हाँ दोस्तों, यदि आपके लड़के कुछ बाहर जॉब कर रहे हैं या कहाँ पे पढ़ने जा रहे हैं तो उनके लिए लड्डू बना कर दो दोस्तों। सही में उनको एक लड्डू आप उनको खिला दोगे ना सुबह सुबह, फिर उनको भूख लगेगी नहीं, एकदम फुल एनर्जी आ जाएगी। ये जो लड्डू मैं बना रही हूँ मेरी लड़की के लिए बना रही हूँ, वो बाहर पढ़ने गई है ना तो वो आती है महीने में एक बार, तो उसके मैं ये लड्डू बना के देती हूँ, बहुत ही अच्छा लगता है उसको, अच्छा भी लगता है और एनर्जी भी आती है। आपके भी लड़के कहाँ पे या लड़कियाँ कहाँ पढ़ने जाते होंगे तो आप उनके लिए बनाकर देखो, सही में बहुत ही बढ़िया इसका बेनिफिट मिलता है। अब जब तक कि मूंगफली को भून लेते, जब तक कि मूंगफली में कच्चापन है ना वो हमें नहीं चाहिए, इस बात का ध्यान देना है। अब यहाँ पे मूंगफली अच्छी तरह से भून कर हो चुकी है, आप देख सकते हो मूंगफली में आवाज़ भी आना स्टार्ट हो चुका है। आवाज़ आ जाता है ना चटाके, तो इससे समझ में आता है कि मूंगफली अंदर से भी अच्छी तरह से ये हो गई, भून कर हो चुकी है और मूंगफली में थोड़ा भी कच्चापन नहीं, कुछ नहीं। तो इस तरीके से जो दूसरा बैच बचा है वो भी हम इसी तरह से भून लेते हैं। इसे प्लेट में निकाल लेना है। मूंगफली को एक बाउल में हमने निकाल लिया, अभी बहुत ही गर्म है, इसे हल्का सा ठंडा कर लेते। ठंडा होने के बाद हमें छिलके निकालना है, इजीली निकल जाते। यदि आप गरम गरम मूंगफली के छिलके निकालोगे तो हाथ भी हमारा जल जाएगा और जैसे चाहे वैसे मूंगफली के छिलके निकलेगी भी नहीं। अब इसको ऐसे ही छोड़ देते, तब तक हम मेन प्रोसेस कर लेते हैं। अभी उसी कढ़ाई में हमने आधा कप जितना घी डाल देना है, शुद्ध घी डालना है दोस्तों। और घी को हमें गर्म कर लेना है क्योंकि ऑलरेडी घी कढ़ाई गर्म है ना, तो इसलिए ये गर्म हो ही जाता है। घी को गर्म कर लिया अच्छी तरह से। अभी यहाँ पे हमने गोंद लेना है, गोंद को हमें अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। घी को अच्छी तरह से गर्म चाहिए, ठंडा तेल बिल्कुल भी नहीं चाहिए, ठंडा घी बिल्कुल भी नहीं चाहिए। यदि ठंडा घी होगा तो हमारा ये गोंद फ्राई नहीं होगे। फ्राई करने का कारण बता देती हूँ दोस्तों, क्योंकि फ्राई करने से जो लड्डू का जो स्वाद ना एकदम क्रिस्पीपन बहुत ही अच्छा आता है। इसलिए गर्मा गर्म घी में ही हमें इसे अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है, कच्चापन नहीं चाहिए, इस बात का आपने ध्यान देना है। अब इसे मैं उलट पुलट करके अच्छी तरह से फ्राई कर लेते हैं। अब यहाँ पे गोंद अच्छी तरह से हमने फ्राई कर लिया, आप देख सकते हो बढ़िया सा है ना, इस तरीके से फ्राई होना चाहिए। कलर भी बढ़िया सा चेंज हो चुका है इसका। कच्चापन रहेगा तो चिपचिपापन लगेगा, भी मज़ा आएगी नहीं लड्डू खाने में। अभी इसे एक प्लेट में हमें निकाल लेना है इस तरीके से। तो इस तरीके से बाकी का गोंद भी फ्राई कर लेते हैं सेम टू सेम। अब हमारे गोंद भी फ्राई हो चुका है, अभी यहाँ पे मूंगफली भी ठंडी हो चुकी है। अब हमें छिलके निकाल लेना, इजीली छिलके निकल जाते हैं। आप देख सकते हो ठंडा होने के बाद एकदम बढ़िया सा। तो इस तरीके से हमें छिलके निकाल लेते हैं मूंगफली के। अब यहाँ पे हमने मूंगफली के छिलके निकाल लिए, थोड़ा आधा निकाला आधा नहीं निकाला, क्योंकि छिलका में हमने रख लिया क्योंकि हमें पसंद है ना खाने के लिए। यदि आपको छिलका नहीं पसंद तो आप पूरा निकाल सकते हो, यदि मेरे तरीके से खाना पसंद करते हो तो इस तरीके से आप रख सकते हो। अब करते हैं मेन प्रोसेस। यहाँ पे मिक्सर का बर्तन ले लेते हैं और यहाँ पे हमने पहले मूँगफली डालना है। कभी भी लड्डू बनाते समय पहले मूँगफली को हमें डालना है, फिर यहाँ पे हम डालेंगे गोंद और इसके साथ हम डालेंगे गुड़। देख सकते हो यहाँ पे मैंने गुड़ लेना है, थोड़ा थोड़ा करके हम डाल देते हैं और इसे हमें दो या तीन बैच में अच्छी तरह से पीस लेना है। अब यहाँ पे अच्छी तरह से हमने पीस लिया, आप देख सकते हो। अभी यहाँ पे हम डालेंगे फ्लेवर के लिए आधा चम्मच इलायची पाउडर, थोड़ा ही डालना है क्योंकि इसका जो टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अब इसे अच्छी तरह से हाथों से मिक्स कर लेते हैं क्योंकि इलायची हमने डाली ना वो अच्छी तरह से मिक्स हो जानी चाहिए। इसे हमने तीन बैच में पीसा था ना, तो यहाँ पे अच्छी तरह से हाथों से मिक्स कर लेते हैं। अब इसे अच्छी तरह से हमने मिक्स कर लिया, आप देख सकते हैं एकदम बढ़िया सा है ना। ये जब लड्डू आप खाओगे ना थोड़ा भी मुंह में चिपकेगा नहीं, कुछ भी नहीं, एकदम मक्खन के जैसे घुल जाएगा। अब यहाँ पे हम लड्डू बना लेते हैं। आपको कितनी बड़ी या छोटी साइज है आपके हिसाब से कम ज़्यादा साइज कर सकते हो। यहाँ पे मैं मीडियम साइज करूँगी, ज़्यादा बड़ी भी नहीं और ज़्यादा छोटी भी नहीं। एक ही हाथों से लड्डू बनकर तैयार हो जाते हैं दोस्तों, ज़्यादा समय लगता नहीं, कुछ भी नहीं। आप देख सकते हो इस तरीके से। अब यहाँ पे दूसरा हाथ ले लेती हूँ, इस तरह और दबा लेती हूँ।
क्योंकि एकदम बढ़िया से बाइंड हो ही जाता है और इसमें अच्छी तरह से चमक भी आ जाती है। अब इसे इस तरीके से गोल गोल करेंगे, अच्छी तरह से इसका शेप दे देंगे। आप इस लड्डू को एक महीने तक रख भी सकते हो, थोड़ा भी ख़राब होता नहीं, कुछ भी नहीं। जब भी खाना हो सिर्फ सुबह सुबह खाए, वो खाली पेट दो घंटे के बाद आप चाय पानी नाश्ता कर सकते हो। उठे ना, ब्रश करने लाए, फिर एक लड्डू खा लेना है, फिर बाद में दो घंटे के बाद हमें कुछ भी नाश्ता कर सकते हो, चाय वगैरह। तो इस तरीके से सारे लड्डू बना लेते हैं सेम टू सेम। तो बनकर तैयार हो गए हमारे एकदम पौष्टिक गुणकारी लड्डू। रिजल्ट आपके सामने है। आप इसे एक महीने तक स्टोर करके भी रख सकते हो। खून की कमी होना या चक्कर आना तो या कमर दुखना, तो हमें बहुत सारे ऐसे छोटे-छोटे दर्द या शरीर में होता ही है। तो आप एक लड्डू सुबह सुबह खाओगे ना तो फुल एनर्जी आएगी एकदम बढ़िया से। आप इसे तीनों ऋतु खा सकते हो, गर्मी हो या ठंडी हो या बारिश हो। अभी यहाँ पे मैं आपको तोड़ के बता देती हूँ, इजीली टूट रहा है एकदम इजीली, आप देख सकते हो। वाह, एकदम बढ़िया से लड्डू हमारे बनकर तैयार हो गए। खाओगे ना तो मक्खन के जैसे घुल जाएगा। उम्मीद करूँगी तरीका आपको बहुत ही पसंद आएगा। चैनल पे नए होगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें।